नमस्कार दर्शकों, हमारे आज के इस कार्यक्रम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दर्शकों, आज हम सब मिलकर मना रहे हैं RASHTRIYA KHEL DIWAS। जी हाँ, हर साल हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद के जन्मदिन को हम RASHTRIYA KHEL DIWAS के रूप में मनाते हैं और आज के इस खास मौके पर हमने आमंत्रित किया है विपो के जाने माने cycling coach mister Subhendu Sengupta ji को। शुभेंदु जी, आपका हमारे इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, Thank you.
आज बहुत ही खास दिवस हम मना रहे हैं, तो आप एक कोच भी हैं, तो ऐसे में आपकी क्या भावनाएं हैं, आप कैसे व्यक्त करना चाहेंगे आज के इस दिवस को?
जी देखिए, ये सिर्फ अंडमान के लिए नहीं, पूरा दुनिया के लिए ये बहुत स्पेशल डे है, क्योंकि जो स्पोर्ट्स करता है, जो नहीं करता है, सभी इसमें हिस्सा लेते हैं।
जी जी बिल्कुल।
तो हम एज ए कोच मैं तो खुश हूँ क्योंकि कोई ना कोई इवेंट यहाँ भी होता है, इससे पहले भी हुआ है। हम जब से इधर आए 25 साल से इधर एक स्पेशल डे में कोई ना कोई फंक्शन ज़रूर होता है।
जी जी
अब पूरा इंडिया में इसको सेलिब्रेट करता है और ध्यानचंद जी को ये रिमेंबर करने का एक मौका मिल जाता है पूरा इंडिया वाले को।
हम्म हम्म जी जी बिल्कुल बिल्कुल। शुभेंदु जी, आप एक साइकिलिंग कोच हैं, तो आपका ये इस तरफ रुझान कब हुआ, कैसे आपने सोचा कि आपको साइकिलिंग कोच बनना है, तो इसके बारे में हमें बताइएगा।
जी देखिए, मेरा जो बड़ा भाई है वो फुटबॉलर है और हम बचपन से ही मतलब स्टंट करना, ये करना, जिम्नास्टिक करना, ऊपर से कूदना, मतलब एक चैलेंजिंग टाइप का था।
जी। हम्म हम्म ओके।
तो इसलिए मेरे को क्रिकेट भी खेलता था, फुटबॉल भी खेलता, जैसे हर बच्चा खेलता है, लेकिन उसको कभी प्रोफेशनल उसमें हम चूज़ नहीं किया था।
जी। हम्म हम्म
फिर एक दिन हम देखा मेरा सामने से कोई साइकिलिस्ट जा रहे, तो उस टाइम में एक जगह खड़े थे, मेरे पास साइकिल भी नहीं था, हम उसको जाके पकड़े।
अच्छा। हम्म हम्म
तो फिर हम एक दिन किसी से पूछ के उन लोग का जो क्लब है उसको जाके हमने मीट किया है।
जी।
फिर आहिस्ता आहिस्ता करके उसमें इन्वॉल्व हो गया। फिर मेरा घर वाले भी हमको सपोर्ट किया था साइकिलिंग के लिए।
ओके। हम्म हम्म
तो आहिस्ता आहिस्ता ऐसे ट्रेनिंग करते करते फिर नेशनल गया 84 में, वहाँ जाके हमको गोल्ड मेडल मिला। तो फिर घर से और भी मोटिवेशन मिलना शुरू हो गया, मैं भी इंटरेस्ट लग गया था।
जी जी
फिर 85 में हम इंडिया कैंप में भी गया था। फिर साइकिलिंग करते करते पढ़ाई भी ज़रूरत था।
बिल्कुल।
फिर ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद फिर एनआईएस करने 92 में हम पटियाला गया था, वहाँ से एनआईएस नाइन्टी थ्री में पास आउट होने के बाद फिर कलकत्ता में वेस्ट बंगाल टीम को थोड़ा थोड़ा ट्रेनिंग कराता था।
जी।
हमारा जो घर है वहाँ से कलकत्ता का साई का डिस्टेंस ज़्यादा नहीं था, एक किलोमीटर था।
हम्म हम्म।
तो वहाँ जो रीजनल डायरेक्टर सागर साहब था, इसके सागर साहब, उनको जाके एक दिन मिला है, हम बोला है जो ऐसे एन करके बैठा है, ग्रेजुएट हूँ, आप थोड़ा देखिए।
जी।
तो उन्होंने मुझे ये अंडमान में भेजा था। उसी टाइम हम कंसोलिडेटेड पे में स्टेट स्पोर्ट्स काउंसिल में 99 सेकेंड मार्च को आया था, थर्ड मार्च को मैंने ज्वाइन किया था।
जी। अच्छा।
उसी टाइम से आज का दिन जो है 25 साल लगभग इधर ही है, इधर ही है।
हम्म हम्म। तो तब से आप अब तक यहीं पे हैं। ओके, तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा?
देखिए, उसी टाइम टाइपराइटर का ज़माना था, अभी कंप्यूटर का ज़माना है, तो ये तो अंडरस्टूड है जो सब हर चीज़ में तो मतलब प्रोग्रेस तो हुआ ही है, तो स्पोर्ट्स में भी प्रोग्रेस हुआ है।
<laughs> बिल्कुल, जी जी। हाँ जी, बिल्कुल। जी जी जी।
उसी टाइम जो स्पोर्ट्स का जो ये था माहौल था, आज का अप टू डेट होना, जैसे आपका पास टैलेंट होने से नहीं होएगा, पोटेंशियल के साथ काइनेटिक की भी ज़रूरत है।
हम्म हम्म। जी।
ऐसे स्पेयर जैसे अच्छे इक्विपमेंट्स, ठीक है ना, सब कुछ अभी उसी टाइम टैलेंट में चले जाता था, लेकिन अभी ऐसे नहीं है।
जी। हम्म हम्म।
टैलेंट का साथ उसका इक्विपमेंट, स्पेयर, उसका डाइटिंग, हर चीज़ जो है वो ज़रूरत है।
जी। बिल्कुल। अ, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि जिस तरह से आपने बताया कि जब आप छोटे थे तो आपका, आप जिस तरह से देखते थे कि साइकिल में आपका रुझान ज़्यादा था, इसके अलावा भी कोई और खेल था जो आपको पसंद था, खेलते थे आप बचपन में?
हम क्रिकेट अच्छा नहीं बोलूँगा, खेलता था।
हम्म हम्म। <laughs> बिल्कुल।
ये अंडमान में भी आके हम 99 में जब हम आया था, 99 से 2003 तक तीन साल चार साल लगातार साई का तरफ से एक टीम डालता था। वहाँ हमारा नेताजी स्टेडियम में जो टूर्नामेंट होता है, वहाँ साई का तरफ से भी एक टीम डालता था, उसमें पीटीज भी था, बच्चा लोग भी, साई का बच्चा लोग भी था, तो उसमें हम भी टीम में शामिल था, क्योंकि क्रिकेट ऐसे ही गेम है जो सभी को ही अच्छा लगता है।
हम्म हम्म। जी।
तो आज भी क्रिकेट का मैच देखता हूँ, लेकिन खेलता नहीं।
हमारा जो द्वीप समूह में आप आए और अपना जो कर्तव्य आप आज तक भी निभा रहे हैं, आपने क्या पहले सोचा था कि आप कभी कोच बनकर आप बच्चों को सिखाएंगे, मोटिवेट करेंगे, आगे बढ़ाएंगे? तो इसके बारे में हमें बताइए कि किस तरह से आपने सोचा और वो सोच को आप लेकर आगे बढ़ते चले जा रहे हैं।
देखिए, मैं जब इधर आया था, सागर साहब जब हमको भेजा था इधर हम स्टेट स्पोर्ट्स काउंसिल में, उस टाइम हम यही सोचा था हम अंडमान देखने जा रहे हैं,
जी। अच्छा, ओके।
लेकिन हम यहाँ हम सक्सेसफुल नहीं बोलूँगा, लेकिन बच्चा लोग सक्सेसफुल है, इसमें मुझे खुशी मिला है।
हम्म हम्म।
क्योंकि एक साल के बाद जब हम साई में ज्वाइन किया, फिर ऑफर आया, इसलिए ऑफर आया क्योंकि रिजल्ट अच्छा था, साई में रिजल्ट अच्छा देख के हमको फिर साई ऑफर दिया है।
जी जी। हम्म हम्म।
फिर 2000 फरवरी में मैं साई में ज्वाइन किया है।
जी।
तो आहिस्ता आहिस्ता रिजल्ट का वो मिलते गया तो मेरे को भी इंटरेस्ट पैदा हो गया।
हम्म हम्म। जी।
फिर हम यहाँ से घूम के कलकत्ता जाने का क्या दूसरा जगह जाने का इरादा कभी हम किया भी नहीं, हुआ भी नहीं, सोचा भी नहीं।
हुआ नहीं ऐसे। जी। अगर आपके बच्चों की हम बात करें तो आप उनको किस तरह से ट्रेनिंग देते हैं, इनके बारे में हमें थोड़ा बताइएगा विस्तार से।
एकेडमी बहुत बड़ा चीज़ होता है।
जी।
एकेडमी में बच्चा लोग था उस टाइम एक साथ आता था, एक साथ स्कूल जाता था, एक साथ ट्रेनिंग करता था।
हम्म हम्म।
लेकिन वो चीज़ तो अभी नहीं है अंडमान में, काफ़ी साल हो गया, 2018 के बाद तो नहीं है।
जी।
तो बाहर से जो अभी जो बच्चा लोग आता है, उन लोग स्कूल का बच्चा लोग है, कोई बातू बस्ती से आता है, कोई मतलब वंडूर से आता है, तो इन लोग आने जाने में जितना इन लोग थक जाते हैं, उसके बाद इन लोग से हम क्या आउटपुट, क्या हम रिजल्ट उम्मीद करूं।
जी। हम्म हम्म।
तो बच्चा लोग मेहनत कर रहे हैं,
तो आप उनको ऐसे बताते नहीं हैं, आप उनको गाइड तो करते होंगे?
गाइड करता हूँ, फादर मदर को भी समझाता हूँ, लेकिन यहाँ का लोकल बच्चा बहुत कम आते हैं।
जी। हम्म हम्म। अच्छा।
मैं एक चीज़ आपको बोलना चाहता हूँ, ये बहुत सारे आदमी को पता नहीं है, ये जो माउंटेन बाइकिंग जो है आपका, पहले हम लोग का रोड रेस होता था रेसिंग साइकिल में, ट्रैक तो है ही, जैसे देबोरा ईशो लोग, इन लोग ट्रैक में है।
हम्म हम्म। जी जी। हम्म हम्म। जी।
रोड में बहुत हम लोग कम भेजता था क्योंकि यहाँ अच्छा रोड नहीं है बोल के।
जी।
और माउंटेन बाइकिंग ये भी ओलंपिक इवेंट है, ठीक है।
जी जी।
ये आपका एथेंस में नाइन्टी सिक्स से लागू हुआ है।
जी।
इसमें ज़्यादा इवेंट इंडिया में नहीं है, हम लोग अभी तक पार्टिसिपेट नहीं किया, लेकिन इसके ऊपर अभी हम इसलिए गौर कर रहे हैं, इसमें बच्चा को जो साइकिल के ऊपर जो कंट्रोल है बहुत ज़्यादा होना चाहिए।
बिल्कुल।
यहाँ देखते हैं बच्चा लोग स्टंट करता है, यहाँ से ऐसे करके व्हीलिंग करता है, ये करता है, बहुत कुछ करता है, लेकिन वही चीज़ अगर इन लोग आके अगर स्पोर्ट्स में दिखाए, शायद सक्सेसफुल भी बन सकता है, क्योंकि माउंटेन में ट्रेनिंग का साथ कंट्रोल होना बहुत ज़रूरी होता है।
हम्म हम्म। जी।
जो बच्चा लोग इधर है बहुत ज़रूरी होता है।
आपने जिस तरह से बताया कि कंट्रोल होना बहुत ज़रूरी होता है, तो हम आपसे इसके बारे में विस्तार से जानना चाहेंगे कि माउंटेन बाइकिंग एक्चुअल में होता क्या है?
माउंटेन बाइकिंग ये होता है आपका, इसका डिस्टेंस भी कम होता है, और ये आपका होता है नेचुरल सर्किट में भी हो सकता है, जहाँ नेचुरल नहीं है वहाँ आर्टिफिशियल ये बनाते हैं।
अच्छा। अच्छा।
जैसे आपका एक दो किलोमीटर में पूरा पत्थर बिछा दिया है, फिर जंगल के अंदर से आपको ऐसे रूट बनाया जहाँ एक मीटर चौड़ा एक ये है, वहाँ पूरा डाउन है।
जी।
अब ब्रेक रुकने से भी आपका ब्रेक नहीं रुकेगा, मतलब साइकिल चलते ही जा रहे हैं, अब रोलिंग होते जा रहे हैं, तो वहाँ से डाउन होके फिर आपको अप में चढ़ना है।
हम्म हम्म। ओके। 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 हम्म हम्म।
तो ये जो स्क्रैम्बलिंग टाइप का जो रोड है, जो ये है, यही माउंटेन बाइक है, इसके लिए मोटा मोटा चक्का वाला, उसके ग्रिप भी अलग से होता है।
हम्म हम्म।
यहाँ बहुत सारे बच्चा के पास है, अभी भी सेल होता है, अभी माउंटेन बाइक ही ज़्यादा सेल होता है, सभी का पास है।
हम्म हम्म।
मैं यही रिक्वेस्ट करूँगा बच्चा लोग को, पूरा अंडमान का जितना बच्चा है, आप लोग का पास हम देखा है स्किल है, ठीक है ना, उसको सही जगह अगर यूटिलाइज करे तो हमको भी अच्छा लगेगा।
जी। हम्म हम्म। बिल्कुल।
अंडमान को भी अभी 25 साल से हम लोग कभी गया नहीं, उसमें भी एक ये तैयार रास्ता खुल जाएगा, कोई ना कोई आके तो डोर को खुलेगा। तो हम ये नहीं बोलते हैं जो जाते ही हमको मेडल चाहिए, एटलीस्ट हम लोग जाके कुछ तो दिखा सकते हैं जी अंडमान के पास भी वो टैलेंट है, यहाँ का भी बच्चा लोग के पास स्किल है, स्टंटिंग कर सकता है।
हम्म हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म हम्म, बिल्कुल। अ, शुभेंदु जी, अ, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो अ, साइकिलिंग में खेल को पसंद करते हैं और उसमें अपना हुनर दिखाना भी चाहते हैं, लेकिन उनको सही रास्ता नहीं मिल पाता है। तो मैं आपसे जानना चाहूँगी कि यहाँ पे हमारा, जैसा आप जानते हैं कि वेलोड्रम एक ही है, तो वहाँ पे सीखना क्या फ़र्क है दोनों में, और कहाँ पे सही तरह से ट्रेनिंग लेना बहुत ज़रूरी है जिसे वो स्टेट लेवल हो, नेशनल लेवल हो या इंटरनेशनल लेवल हो, वहाँ पे अपना हुनर दिखा सके और हमारा अंडमान निकोबार द्वीप समूह का नाम रोशन कर सके।
देखिए, मैं हमेशा ही यही सोचा है, मैं एक सेकेंडरी स्कूल का जो टीचर जो होता है, मेरा काम ये है जो उसको हायर एजुकेशन के लिए जैसे दूसरा जगह भेजते हैं, मैं भी यही चाहता हूँ यहाँ का मैक्सिमम बच्चा दिल्ली में ज्वाइन करे।
जी। जी।
जैसे अभी भी छः सात बच्चा है, इससे पहले बारह तेरह बच्चा था, ठीक है ना।
हम्म हम्म। जी।
तो मैं ये वो हिसाब से हम ट्रेनिंग देता है जो इसको कैसे भी करके, जब तक मेडल नहीं होता है तो दिल्ली वाले जनरली बुलाता नहीं है।
जी।
तो अभी तो खेलो इंडिया का स्कीम चालू हो गया, हर स्टेट में ये लागू हो गया, सभी स्टेट से लेता है। जैसे डेविड बेकम आपका खेलो इंडिया का स्कीम से ही अभी इंडिया का नंबर वन में जो अभी वो आया है।
जी जी। हम्म हम्म।
तो यही चीज़ जो है मेरे को बच्चा लोग को यही बोलना है, इधर उधर मत भटके, सही जगह। मैं ये नहीं बोलूँगा जो तुमको साइकिलिंग ही करना है, तुमको जिसमें इंटरेस्ट है उसको ही चूज करो और उसमें ही फोकस करो अपना।
हम्म हम्म। जिसमें दिलचस्पी है। जी जी। बस आगे बढ़ना है, पढ़ाई भी करना है और खेल कूद में आगे भी बढ़ना है, जिससे हमारा मानसिक और शारीरिक जो है विकास हो और हम हर तरह से तंदुरुस्त रहें।
ए, हाँ। हाँ जी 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 मैडम, जी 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 मैडम।
अ, शुभेंदु जी, जिस तरह से आप काफ़ी साल से कोच है, बच्चों को सिखाते आ रहे हैं, तो ऐसा कुछ खास पल जो आप हमसे शेयर करना चाहेंगे, कुछ ऐसे बच्चे जो आपको आज भी याद है, उनका टैलेंट बहुत अलग है सबसे, इसके बारे में हमें कुछ बताइएगा।
देखिए, हम जब 99 में आया था तब एक लड़का स्वीडन बोल के, हाँ, वो उसी टाइम सुब्रतो कप खेल के इधर आया था।
जी। हम्म हम्म हम्म। जी।
तो बच्चा को हम लोग टैलेंट स्काउटिंग करने का टाइम उसका भी नाम था, लेकिन वो बच्चा हमेशा खांसता था, बोलता है कुछ प्रॉब्लम ये था।
हम्म हम्म। ओके।
लेकिन मैं उसको ये चीज़ देख के लिया था जो हंड्रेड मीटर में ये लड़का कैसे हंड्रेड मीटर इतना फास्ट दौड़ता है।
जी। हम्म हम्म।
फिर साई में ये होने के बाद आहिस्ता आहिस्ता जब हम उसको एंडोरेंस दिया है, उसका बाद वो नेशनल में जाके अभी तक देबोरा ईशो ये छोड़ के पहले स्वीडन का नाम था जो मैन ऑफ the tournament लिया था।
जी। हम्म हम्म।
अपना एज अंडर सिक्सटीन का लड़का था उसी टाइम, अंडर एटीन का जो लड़का है उसको तो मारे, ऊपर से उस टाइम इंडिया का टॉप राइडर प्रवीण सिंह बोल के एक राइडर, उसको भी मारा, अंडर सिक्सटीन का लड़का था।
अच्छा। ओके।
तो उसी टाइम देखिए, उसी टाइम साइकिल का इतना ये नहीं देता था, उस टाइम अपना पास टैलेंट होने से ही हो जाता था।
जी।
लेकिन अभी ये टाइम में अगर स्वीडन अगर होता है तो अभी तक तो एशियन गेम्स में हम लोग का मेडल नहीं है, हम इसलिए अभी तक सेटिस्फाइड नहीं है, नहीं है।
हम्म हम्म। जी। नहीं नहीं, बिल्कुल बच्चे आगे जाएंगे, बिल्कुल हम उम्मीद तो कर सकते हैं कि आगे जाएंगे।
हाँ, जब ये
जिस तरह से आप मेहनत कर रहे हैं, आपके बच्चे मेहनत कर रहे हैं। जी जी बिल्कुल। जिस तरह से हमने यहाँ पे देखा है कि जो निकोबारी बच्चे हैं वो ज़्यादातर साइकिलिंग के खेल में आगे बढ़ते हैं, तो उसमें ऐसा क्या खास बात है कि वो बच्चे ही आगे आते हैं, या फिर हमारे जो लोकल्स यहाँ के बच्चे हैं, यूथ्स हैं, उनके अंदर क्षमता तो है लेकिन वो किसी कारणवश शायद नहीं आ पा रहे हैं, तो आप क्या समझते हैं ऐसा क्यों?
जी। देखिए, ये जो रूरल और हम जो अर्बन का जो बच्चा, जैसे हम लोग का टाउन का क्या सिटी का जो बच्चा लोग है, इन लोग का मतलब बर्थडे हो गया एक साइकिल दे दिया है, अच्छा खाना ये कर।
जी। <laughs>
लेकिन निकोबार में ऐसे नहीं है ना, बारह साल पंद्रह साल का बच्चा उसके पास भी अपना साइकिल नहीं है, वो भी दो फादर शायद रेस्ट लेता है, वो साइकिल लेके जाता है, नहीं तो उन लोग पैदल पाँच सात किलोमीटर दूर साइकिल साइकिल अगर नहीं मिला तो पैदल जाता है।
जी जी। जी। हम्म हम्म।
शहरों में तो ऐसे नहीं है, बस में नहीं तो अपना कार कर दिया, नहीं तो ऑटो कर दिया, कोई ना कोई कन्वेंस का ये कर देता है।
जी। जी।
तो निकोबारी बच्चा लोग, उन लोग का जो मसल का जो स्ट्रेंथ है बहुत ज़्यादा पावरफुल है, इसलिए उन लोग बहुत जल्दी सक्सेसफुल हो जाता है।
हम्म हम्म। जी। ओके। अब हम साइकिलिंग में कितने इवेंट्स होते हैं इसके बारे में आपसे जानना चाहेंगे और उसमें किस तरह से ट्रेनिंग दिया जाता है इसके बारे में बताइएगा।
देखिए, हम लोग का साइकिलिंग में एक ट्रैक इवेंट होता है, एक रोड होता है और एक माउंटेन होता है।
जी। हम्म हम्म।
हम लोग अंडमान का बच्चा लोग मैक्सिमम अभी दस साल से तो मैक्सिमम ट्रैक के ऊपर ही ये करते हैं। ट्रैक में आपका जैसे टाइम ट्रायल होता है, बहुत वाइटल इवेंट जो है, ये इंडिया में बहुत वाइटल है, लेकिन ये ओलंपिक इवेंट नहीं है।
जी।
पहले ओलंपिक में था, लेकिन अभी ओलंपिक इवेंट नहीं है।
हम्म हम्म।
टाइम ट्रायल है, स्प्रिंट है, केरिन है, ओमनियम है, मेडिसिन है। अभी ओमनियम जो इवेंट है, ओमनियम में जैसे आपको एथलेटिक्स में डेकाथलॉन होता है, उसमें दस डिसिप्लिन होता है, दस इवेंट होता है।
जी। ओके।
तो ये ओमनियम जो है, इसमें चार ये इवेंट जोड़ दिया है।
हम्म हम्म।
पहले ये सेपरेटली होता था, जैसे आपका स्क्रैच रेस है, जैसे आपका devil take the hindmost है, जिसको हम लोग अभी एलिमिनेशन बोलते हैं, फिर पॉइंट रेस है, ये अलग होता था।
जी। हम्म हम्म। जी।
लेकिन अभी ओमनियम एक इवेंट कर दिया जिसमें चारों, उसमें टेम्पो बोल के और एक इवेंट है जिसमें चारों ही रहेगा।
जी।
और रोड में आपका टाइम ट्रायल होता है, इंडिविजुअल आपका कौन कितना फास्ट आके ये करता है, एक मास्टर होता है, एक साथ सौ डेढ़ सौ बच्चा छोड़ते हैं।
हम्म हम्म।
और एक टीम का होता है, एक टीम में चार चार होता है, four to start three to finish होता है।
जी।
और एक होता है क्राइटेरियम होता है, जैसे आपका हम लोग म्यूजिकल चेयर करते हैं, एक चेयर कम होता है, ऐसे ही हर लैप में आपका फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ वो हिसाब से fourth five three two one का हिसाब से पॉइंट को डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है।
जी। हम्म हम्म। जी। अच्छा। वैसे आपने तो जिस तरह से मैंने पहले भी कहा आपसे कि आपने बहुत सारे बच्चों को सिखाया है, तो हमारे द्वीप समूह समूह के लिए कितने बच्चों ने मेडल लेकर आए हैं यहाँ पर?
मेडल्स तो आपका डेढ़ सौ का ऊपर है, national medal, international medal fifty का ऊपर है, दस इंटरनेशनल मेडलिस्ट है, दो वर्ल्ड रैंकर है, जैसे देवोरा है, ईशो है।
हम्म हम्म। जी जी। हम्म हम्म। वैसे जब बच्चे जो मेडल जीतते हैं तो उनको प्राइस मनी भी दिया जाता है, तो एज अ कोच होने के नाते आपको क्या कुछ प्राइस मनी मिलता है?
जी जी।
क्योंकि देखा जाए तो आधा से ज़्यादा जो मेहनत है वो आपका होता है।
नहीं, अभी तक तो ये लागू हुआ नहीं है।
जी।
उम्मीद तो सभी करते हैं, हम भी उम्मीद करते हैं, लेकिन बच्चा लोग को मिलता है इसमें ही हम खुश है, क्योंकि वो बच्चा लोग का बीच में एक मेरा बच्चा भी है, तो हम वही सोच लेते हैं इक्विवेलेंटली हमको ये मिल रहा है, मेरा बच्चा को मिल रहा है कि मतलब हमें मिल रहा है।
हम्म हम्म। जी जी। <laughs> जी जी बिल्कुल, बहुत नेक विचार है आपका कि आप ऐसे एक कोच भी हैं और फादर भी हैं। जिस तरह से आपने बताया कि आपका खुद का भी बेटा है, बच्चे हैं, तो एज अ कोच होने के नाते और फादर होने के नाते क्या-क्या समस्या आपके पास आती है, कठिनाइयाँ, किस तरह से आप समय निकालते हैं अपने परिवार वालों के लिए?
जी जी जी।
जी।
एक साथ दोनों का रोल करना बहुत मुश्किल है। मेरा घर में खाना हम ही बनाते हैं, बच्चा को स्कूल भी भेजना हमको ही है, उसके बीच में ट्रेनिंग भी लेके जाना है, सब कुछ होने के बाद वो तो कोच का उसमें चले जाते हैं, लेकिन एक फादर होने का नाते जैसे कोई स्पेशल डे आ गया, बर्थडे हो, कोई फंक्शन आ गया, फादर होने के नाते हमको लगता है इसको एक अच्छा होटल में जाके खिलाऊं, नहीं तो चलो आज पूरा रात
जी। जी जी। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। बच्चों के साथ टाइम स्पेंड भी करें।
मूर्ति दर्शन करते हैं, जैसे दुर्गा पूजा बंगाली लोग का बहुत खास होता है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। हाँ जी। हम्म हम्म।
लेकिन कोच होने का नाते एक साथ वो अलाउ नहीं कर सकते हम, ना उसको हम ये फूड दे सकते हैं, डाइट फूड देना है उसको, उसको स्पाइसी फूड नहीं देना है।
हम्म हम्म।
दस बजे के बाद ही उसको सोना पड़ता है,
जी।
और उसको सोना पड़ेगा कि मतलब हमको भी सोना पड़ेगा, क्योंकि हमको देख के ही वो सीखेगा।
जी। जी जी।
तो ये बहुत, दोनों को बैलेंस करना बहुत मुश्किल हो जाता है, मेरे लिए नहीं, दुनिया में जितना कोचेज है, जो फादर कम कोचेज है, सबके लिए ही है, ये बहुत मुश्किल है।
जी जी। मुश्किल है, लेकिन फिर भी आप निभा रहे हैं, अपना परिवार भी देख रहे हैं, साथ ही आपके बहुत सारे बच्चे हैं, वैसे कहा जाए तो खुद के बच्चे भी हैं और वो बच्चे भी जिनको आप सिखाते हैं, तो सभी के आप एक तरह से फादर ही है।
जी। मेरा दो बेटा है, दोनों ही साइकिलिंग करते हैं, दोनों ही हमको वही तीन तीन चार चार घंटा जितना ट्रेनिंग आवर्स में हमको उधर सैरी बोलते हैं, घर में आके पापा बोलते हैं।
<laughs> जी जी।
और आज तक तो हम कभी पार्टिसिपेट किया नहीं है।
शुभेंदु जी, आपको कुछ साल पहले एलजी कमेंडेशन सर्टिफिकेट भी मिला है, जिसका बारे में हम जानना चाहेंगे कि किन उपलब्धियों के कारण आपको ये मिला है और इसके अलावा क्या-क्या अवार्ड्स है जो आपको मिले हैं।
एल जी सब का जो अवार्ड है ये फिफ्टीन अगस्त को मिला था दो हज़ार तेरह में।
जी।
उस टाइम देबोरा हेरोल्ड जो साइकिलिस्ट जो है, उस टाइम आपका मार्च सेवन टेंथ टू सेवनटीन इस दिल्ली में हुआ था आपका एशियन साइकिलिंग चैंपियनशिप।
हम्म हम्म। जी। जी।
उसमें इंडिया का चार मेडल में तीन मेडल इसका था, देबोरा हेरोल्ड का।
हम्म हम्म।
तो हिसाब से देबोरा हेरोल्ड को वहाँ वहाँ से ही ये कांटेक्ट करके वहाँ नौकरी दे दिया उसी टाइम, जैसे पोर्ट ब्लेयर में आया और नौकरी में ज्वाइन किया है।
जी। जी।
और उसके बाद ही हमको ये एल जी साहब का कमेंडेशन सर्टिफिकेट जो है, excellence job in the field of sports, वो जो सर्टिफिकेट में जो लिखा है उसी टाइम ही मिला था, उसके कारण।
हम्म हम्म। ओके। जी जी।
इसके अलावा दो अवार्ड्स मिला है।
जी।
दो हज़ार इक्कीस में भी हमको नेशनल स्पोर्ट्स डे में director of sports youth affairs दो हज़ार इक्कीस में, दो हज़ार बाईस में दो बार ही दिया है।
जी। वैसे शुभेंदु जी, अगर हमारे द्वीप समूह में सब कुछ अच्छा हो, साइकिलिंग को लेकर परफेक्ट हो, तो आप आगे भविष्य कैसा देखते हैं?
देखिए, हम लोग दो हज़ार इक्कीस में भी हम लोग नंबर वन पोजीशन में था। फिर हम लोग मार्च में दो हज़ार इक्कीस में हम लोग एक नंबर से सीधा दिसंबर में जब हम लोग का राजस्थान में हुआ नौ नंबर में पहुंच गया है।
जी।
उसके बाद लास्ट नेशनल में हम लोग थोड़ा सा रिवाइव किया दो हज़ार बाईस में दिसंबर में जो हुआ गुवाहाटी में, उसमें छः नंबर में आया।
हम्म हम्म।
तो मैं यही चाहता हूँ जो एक नंबर जो हम लोग खोया है, क्योंकि एक नंबर मिलने के लिए मुझे पच्चीस साल लग गया है। हम लोग तीन नंबर दो नंबर में बहुत दिन था, चार पाँच साल।
जी। हम्म हम्म।
उससे पहले हम लोग पंद्रह बीस नंबर में था। वहाँ से आहिस्ता करते करते हम लोग एक नंबर आके फिर अभी पीछे चला गया, फिर अभी छः नंबर में है। वही पुराना जो एक नंबर है उसको फिर दोबारा हासिल करना चाहता हूँ।
कोच होने के नाते आपके जो बच्चे हैं, उनके जो परफॉर्मेंस है, उनसे आप कितना खुश हैं? क्या कहीं आपको कमी नज़र आता है? कुछ और उनको आगे बढ़कर करना ज़रूरी है क्या? जी।
हम हमेशा एक्सपेरिमेंट करते हैं।
हम्म हम्म।
जैसे 2016 में यहाँ एक स्पोर्ट्स हुआ था आपका हमारा स्टेडियम का बाहर, जो अच्छा साइकिलिस्ट था उसको मैंने ख़राब साइकिल दिया, और जो ख़राब साइकिलिस्ट था उसको मैंने एक अच्छा साइकिल दिया, दोनों ही फेलियर हो गया।
जी। जी। ओके।
इसके मतलब आपको अच्छा कंडीशन में भी रखना है, अच्छे इक्विपमेंट्स भी चाहिए।
हम्म हम्म।
दोनों फेलियर हो गए।
जी जी।
जिसका पास अच्छा परफॉर्मेंस देता था वो भी फेलियर हो गया क्योंकि उसके पास अच्छा साइकिल नहीं दिया, और जिसको अच्छा साइकिल दिया था वो अच्छा स्पोर्ट्समैन नहीं था, तो दोनों ही फेलियर हो गया।
हम्म हम्म।
अपना टैलेंट का साथ साथ तो बच्चा लोग को तो इक्विपमेंट्स भी चाहिए। और अंडमान में टैलेंट पूरा है, ये नहीं है निकोबारी में ही टैलेंट है।
जी।
हम लोग हमेशा फोकस किया है उसके ऊपर ही।
हम्म हम्म।
बाकी जो बच्चा लोग जो है, जैसे और को बॉल बोल के, बॉबी थापा बोल के, इन लोग तो आपका निकोबारी नहीं है।
जी जी। जी।
बंगाल में देखिए त्रियाशा पॉल बोल के एक बंगाली लड़की है, उन्होंने देवोरा का जो शॉर्ट डिस्टेंस का जो रिकॉर्ड है वो भी तो तोड़ दिया। वो बंगाली लड़की है, लेकिन ये गांव का लड़की थी।
हम्म हम्म।
हम आपको पहले ही बताया ना, गांव में थोड़ा फैसिलिटीज़ कम मिलता है, तो इसलिए उन लोग पैदल चलते हैं, रनिंग करते हैं, वो करते हैं, पेड़ पे चढ़ते हैं।
जी जी। जी।
लड़की लोग का तो बहुत सारे गेम्स होता है जिसमें भागा दौड़ी करना पड़ता है, तो इसलिए वो लड़की अभी नंबर वन पोजीशन में है, त्रियाशा पॉल।
जी जी। हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल। जी जी। अ, शुभेंदु जी, यहाँ से स्टेट लेवल हो, नेशनल लेवल हो या इंटरनेशनल लेवल हो, यहाँ से बच्चे गए भी हैं आगे, तो ऐसे कोई खास बच्चे हैं और आप उनका नाम अगर हमें बताएंगे तो हमें भी खुशी होगा।
जी देखिए, अभी भी तो बच्चा लोग बाहर ही है, उन लोग खास है बोल के बाहर है, दिल्ली में है।
जी।
दिल्ली में तो उल्टा सीधा कोई बच्चा को नहीं लेगा, The best को ही उन लोग चूज करते हैं।
जी जी जी। चुनते हैं, जी बिल्कुल।
ईशो है, डेविड बेकम है, सिलेस्टिना है, माइकल बोल के एक लड़का जूनियर बच्चा है, वो गया है।
हम्म। और अभी उभरते जो खिलाड़ी हैं उनके नाम भी हम आपसे जानना चाहेंगे।
हाँ हाँ। अभी जो कमिंग एशियन गेम्स जो है, इसमें पूरा अंडमान से तीन जन ही सिलेक्ट हुआ ओवरऑल जो डिसिप्लिन है, तीनों ही साइकिलिस्ट है, ईशो एल्बम, डेविड बेकम और आपका सिलेस्टिना जो है।
जी। हम्म हम्म हम्म। जी। जी जी।
इन लोग अभी सिलेस्टिना दिल्ली में है, ये इंडियन टीम का साथ ही एशियन गेम्स में पार्टिसिपेट करेगा।
और बाकी ईशो और ये अभी वर्ल्ड कप खेल के अभी स्विट्ज़रलैंड में है, इन लोग डायरेक्ट एशियन गेम्स में चाइना पहुंच जाएगा।
जी। आ, वैसे आप काफ़ी साल से सिखाते आ रहे हैं और बहुत पुराना जो साल की अगर हम बात करें, पिछले तरफ पर अगर हम जाकर देखें और आज की बात हम करें तो बहुत अंतर भी आप देखती हैं, तो आपको क्या कुछ कमी नज़र आता है और उसको किस तरह से आपको पूरा करना है जिससे बच्चे और आगे जा सके, उभर कर सब सामने आ सके?
जी जी जी। मेरे जैसे कोचिंग का ये जो प्रोफेशन है उसके साथ साथ पेरेंट्स का भी थोड़ा ये होना चाहिए, पेरेंट्स को भी चेयर अप करना चाहिए।
जी। बिल्कुल।
जब तुम लोग ऐसे करके ज़्यादा फ़ोन मत खेलो, ये मत बोलते हैं जब बच्चा लोग को बोले पढ़ाई मत करो, पढ़ाई के साथ साथ स्पोर्ट्स भी ज़रूरत है।
हम्म, हम्म, हम्म।
क्योंकि देखिए हर आदमी को आप देखिए, चाहे वो पॉलिटिशियन हो, चाहे वो फिल्म स्टार हो, चाहे वो कोई भी क्षेत्र में रहे, सभी स्पोर्ट्स करते हैं।
जी, जी। जी। जी।
तो स्पोर्ट्स को थोड़ा ये मतलब ध्यान में रखते हुए पेरेंट्स को हम रिक्वेस्ट करता हूँ, अपना बच्चा लोग का जो टैलेंट है, पेरेंट्स को नहीं, यहाँ जितना फिजिकल एजुकेशन टीचर है, जितना आपका यहाँ स्पोर्ट्स लवर है, उन लोग जो बच्चा लोग का अगर कोई टैलेंट देखे तो उसको सही रास्ता दिखाए।
जी। जी। जी।
अभी बहुत साल के बाद साई में अभी साइकिलिंग खुला है, वो निकोबार में है, फोर्टी स्ट्रेंथ है सिर्फ साइकिलिंग में ही, इससे पहले इतना स्ट्रेंथ नहीं था।
हम्म, हम्म। जी।
तो ये ओवरऑल अंडमान के लिए है। चलिए आज पोर्ट ब्लेयर में खुला नहीं है, निकोबार में रोड खुला है, हाँ दो दिन के बाद हो सकता है पोर्ट ब्लेयर में भी कोई एकेडमी खुले।
जी। बिल्कुल, हम उम्मीद करते हैं कि सब आगे अच्छा हो। जी, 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 बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
ठीक है
शुभेंदु जी, वैसे तो आज बहुत ही खास दिन है, हम मना रहे हैं RASHTRIYA KHEL DIWAS, तो ऐसे में आप जो हमारे युवा है, जो हमें देख रहे हैं, जो बच्चे हैं, उनको आप क्या कहना चाहेंगे?
जी जी जी
और जिस तरह से हम हमेशा ये सुनते आए कि साइकिल अगर हम चलाते हैं तो हम फिट रहते हैं, वो एक एक्सरसाइज का माध्यम भी है, तो आप क्या कहना चाहेंगे?
जी। देखिए साइकिलिंग तो आपका सेफ फ्यूल फैट बर्न होता है आपका, ठीक है ना, ये आपका कोई लॉस नहीं करेगा।
जी।
कोई भी स्पोर्ट्स में आप रनिंग कीजिए, स्विमिंग कीजिए, एथलेटिक्स कीजिए, साइकिलिंग कीजिए, कोई भी स्पोर्ट्स में इंसान का कोई लॉस नहीं है, उसका फायदा है।
जी। जी।
अगर आप अगर स्पोर्ट्स करते करते अगर आप फेलियर भी हो गया तो आपका बॉडी इंजन फिट रहेगा, आप थोड़ा हो सकता है ज़्यादा दिन जिएंगे, उसमें बीमारी से भी कम मतलब अब दूर रहेंगे।
जी, जी। जी, जी।
स्पोर्ट्स में देखिए ये उसके ऊपर भरोसा करना पड़ता है जे हम कुछ ना कुछ करके ही फिर जाएंगे।
जी। जी।
तो ये भरोसा के साथ हम बच्चा लोग को ये करते हैं, अनुरोध करते हैं, अपना विचार जो है स्पोर्ट्स के ऊपर ध्यान रखे।
बिल्कुल। <laughs> जी, जी, बिल्कुल।
और जिसमें इंटरेस्ट है उसी में जाए, आगे बढ़े।
उसमें जाए और आगे बढ़े, अपना भविष्य बनाए। जी बिल्कुल।
जी जी
तो शुभेंदु जी, आप, आप हमारे इस कार्यक्रम में आए, अपना कीमती समय हमें दिया, इतनी सारी जानकारियां आज के इस खास मौके पर आपने दी, इसके लिए आपका हमारे दूरदर्शन के पूरे टीम की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद।
जी। सभी को मेरे तरफ से प्रणाम।
<laughs> बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो दर्शकों, हमें पूरी उम्मीद है कि आपके मन में जो भी है, मतलब खेल को लेकर आप रुचि रखते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, उस पर आप आगे ज़रूर जाएंगे, पढ़ाई के साथ साथ खेलेंगे, कूदेंगे और अपने आप को तंदुरुस्त रखेंगे। इसी के साथ ही आज हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। नमस्कार।